देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि जानना चाह रहे हैं कि हमारे aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो काफ़ी सारे लोग को जो है दिक्कत हो रहा है चेक करने में, क्योंकि पहले जो है ई वाई डी आई के द्वारा जो है एक बहुत ही अच्छा आपको लिंक प्रोवाइड किया जाता था, जिसके माध्यम से आप घर बैठे चेक कर सकते थे कि आपके aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। लेकिन अभी आप चेक करने जाएंगे तो फैसिलिटी यहाँ पे ऑलमोस्ट यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है, जिसके माध्यम से आपके मोबाइल सॉरी aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है वो चेक आप नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, सो आज की इस video में एक ऐसे ट्रिक बताएंगे जिसके माध्यम से आप पता कर सकते हैं कि एक्चुअल में आपके जो aadhar card है उसमें कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो video को शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा तरीका बताएंगे जिसके माध्यम से बहुत ही कम समय में आप चेक कर सकते हैं कि आपके aadhar card के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। video शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक आपने इस video को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ video को ज़रूर लाइक करें। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तरीका की हम बात करें तो ये जो है आधार के ऑफिशियल पोर्टल के माध्यम से आप कर सकते हैं, और कभी-कभी यहाँ से भी आपका चेक नहीं होता है तो दूसरा तरीका भी आपको बताएंगे जो कि हमेशा उससे आप चेक कर पाएंगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको जो है my Aadhaar dot E Y D I dot G O V dot in का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको आना होगा, जिसका लिंक आपको नीचे उपलब्ध करवा दिया गया है। यहाँ पे आने के बाद आप सभी जानते हैं कि आधार से रिलेटेड जो भी आपको काम करना होता है तो आप यहाँ पे अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होता है तो लॉगिन करके आप यहाँ से सारे काम को कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लॉगिन के बटन पे जाकर आप अपना आधार नंबर डालकर और यहाँ पे कैप्चा डालकर सेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे। अगर आपकी aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पे ओटीपी चला जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि आपके aadhar card के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है वो क्लियर नहीं हो पाता है। तो यहाँ से तो आप चेक नहीं कर सकते हैं, लेकिन यहीं पे आप नीचे आएंगे, बिना आपको लॉगिन नहीं करना है, क्योंकि लॉगिन करने से तो कोई फ़ायदा है नहीं, जब तक आपको पता नहीं हुआ कि कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तब तक आप लॉगिन भी नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको नीचे आना है। ठीक है, नीचे आने के बाद यहाँ पे वेरीफाई ईमेल मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे अगर आपको पता है कि आपके aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है तो उसको डालकर आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन ये भी तरीका वर्क नहीं करता है, तो इसको भी आपको छोड़ देना है। उसके सबसे नीचे आएंगे ना तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आपको हम यहाँ पे हाईलाइटेड करके दिखाते हैं, चेक आधार वैलिडिटी का। ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखेंगे ना कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जहाँ पे सबसे पहले अपना जो है आधार नंबर इंटर करना है, वो आधार नंबर डालना है जिसमें आप चेक करना चाहते हैं कि मोबाइल नंबर लिंक है कि नहीं है, उसको डालेंगे। फिर यहाँ पे आपको जिस भी प्रकार से कैप्चा लिखा गया है, यानी कि जो भी यहाँ पे चीज़ें लिखी गई हैं सेम उस तरह से आपको यहाँ पे भरनी होगी। कई बार क्या होता है कि आपको ये साफ़ सुथरा नहीं दिखता है तो यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको चेंज भी कर लेनी होती है, क्योंकि कई बार देखा जाता है तो साफ़ सुथरा नहीं दिखाई देता है। तो यहाँ पे चेंज कर लेंगे और उसके बाद इसको फिल करेंगे और प्रोसीड के बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए, जैसे ही प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपका जो है आधार नंबर यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो भी आपने आधार नंबर डाला हुआ है।
और उसके बाद इसका जो है वेरिफिकेशन यहाँ पे कंप्लीट होगा, जिसमें आपको डिटेल्स दिखा दिया जाएगा। सबसे पहले आपका जो है एज यहाँ पे दिखाया जाएगा कि आपका एज जो है कितना से लेकर कितने साल के बीच में है। फिर आपका जेंडर बताया जाएगा, तो यहाँ पे जेंडर भी देख सकते हैं। और उसके बाद स्टेट बताया जाएगा कि आपका जो आधार है ना किस स्टेट के द्वारा इशू किया गया है। और लास्ट में यहाँ पे देखेंगे तो मोबाइल यहाँ पे करके लिखा रहेगा और मोबाइल का जो भी थ्री डिजिट है यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको देखने को मिलेगा कि ये वाला जो है आपका मोबाइल नंबर लिंक है। अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे जो है ब्लैंक दिखाएगा। इसका मतलब ये है कि आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, लेकिन कोई भी यहाँ पे डिजिट आपको दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका ये वाला नंबर जो है आधार में लिंक है। ठीक है, समझ में आ गया। ये जो है पहला तरीका है जिसके माध्यम से आप चेकआउट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि ये तरीका काम नहीं करता है तो आपको जो है दूसरा तरीका अपनानी पड़ेगी। उसके लिए करना क्या है, आपको जो है डीबीटी सर्च करना है, डीबीटी एग्रीकल्चर। अब जैसे ही सर्च करेंगे, जैसे कि हम आपको सर्च करके दिखाते हैं डीबीटी एग्रीकल्चर, तो बिहार का जो है ये कृषि विभाग का website है जिसके माध्यम से आप सारे काम यहाँ पे करते हैं, किसी कृषि से रिलेटेड जो भी काम होता है। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि पंजीकृत किसान का एक बटन मिलता है या फिर पंजीकरण का बटन मिलता है, किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे पंजीकरण पे जाएंगे तो पंजीकरण करे का जो है बटन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है पंजीकरण करने का यहाँ पे ऑप्शन आएगा, इसको क्लोज करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि डेमोग्राफी प्लस ओटीपी का आपको ऑप्शन मिलेगा, तो इसका सिलेक्शन करेंगे। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे अपना aadhar card जो नंबर है उसको फिल करना है और फिर आपके aadhar card पे जो भी नेम है उस प्रकार से नेम आपको लिखना है और यहाँ पे ऑथेंटिकेशन के बटन पे आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा कि रजिस्टर मोबाइल नंबर और लास्ट जो है फोर डिजिट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये वाला नंबर जो है आपके aadhar card के साथ लिंक है। अगर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे लिख दिया जाता है कि आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, इसका मतलब ये है कि लिंक नहीं है। लिंक होगा तो यहाँ पे उस पर ओ टी पी भी भेज दिया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पे उसका फोर डिजिट भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये जो है दूसरा प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आपके aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर है इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि जो भी तरीका है मैंने आपको क्लियर करके बता दिया हुआ है किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, जो कि मोबाइल नंबर का जो लास्ट डिजिट भी होता है वो भी आपको शो कराया जाता है, जिसके माध्यम से आप कंफर्म हो पाते हैं कि आपके aadhar card में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। लिंक नहीं है तो लिंक कैसे करवाना है, मैंने एक इसके लिए video बनाया हुआ है, video आप नहीं देखे हैं आई बटन में है, जाकर चेकआउट कर लेना, क्योंकि उसमें मैंने सभी चीज़ों को क्लियर करके बताया हुआ है कि अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो किस तरह से घर बैठे ही लिंक करवा सकते हैं। तो बस आज की इस video में इतना ही। video अच्छा लगा है तो video को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।